तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और काफ़ी दिन से वीडियो आ रहा है तो उसके लिए I am sorry, कुछ काम में बिजी था इसलिए थोड़ा लेट हो जाता हूँ। अभी कुछ दिनों से वीडियो लेट फास्ट अपलोड होते हैं, पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं। काफ़ी लोगों के सवाल आए थे, पूछ रहे थे कि सर बता दीजिए कि, कि जुए में लाइफ चेंज होती है क्या, जुए में करियर बनता है क्या, जुए में कामयाब बना जा सकता है क्या। तो मैंने सोचा इन क्वेश्चनों के आंसर मुझे एक वीडियो बना के दे देना चाहिए, जिससे और भी लोग हैं जो उनके सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे। क्या जुए में कामयाब हो सकते हैं? ये क्वेश्चन सबसे कॉमन है और मेन है। जो न्यू यूथ होती है, जो न्यू लड़के होते हैं या कोई भी होता है नए जो जुए में एंटर होते हैं, उनका ये मन में सवाल होता है कि इजी मनी है, पैसा कमा लिया जाए। जैसे कि मैं या मेरे जैसे कई और लोग, उनको देखकर आप ये सोचते हो कि इनके जैसी लाइफ में मुझे एंटर होना है, इस तरीके की लाइफ मेरी होनी चाहिए, इस तरीके के लोगों जैसा मेरा भी रुतबा और मैं फेमस होना चाहिए। ये आपकी सोच सही है। अभी कुछ और चीज़ें जानने की ज़रूरत है जो कि मैं वीडियो में आगे एक्सप्लेन करता हूँ। आप अगर मोटिवेट होते हो किसी की लाइफस्टाइल को देखकर, किसी के फेमस होने को देखकर, किसी के पास पैसा मनी पावर होने का जो देखते हो कि इसके पास ये ये सब चीज़ें उपलब्ध हैं, ये सब चीज़ों का इसके पास एक भंडार है, मतलब कि लाइफ अच्छी है। हर कोई व्यक्ति चाहता है कि मेरी लाइफ अच्छी हो, आप भी चाहते हो, मैं भी चाहता हूँ, और हर कोई दुनिया का हर जीव चाहता है वैसे तो। तो पहले ये देखना है कि क्या जुए में हम कामयाब हो सकते हैं। क्या आपने कभी इसमें पैसा कमाया है? क्या आपने कभी जुए में पैसा बनाया है? क्या आपने कभी जो जुए में पैसा बनाया है उसको कभी बचाया है? बचा के सही काम में लगाया है? सही काम में लगाने के बाद उसका सही यूज हुआ कि नहीं, या वो पैसा वेस्ट हुआ, या वो दोबारा डालकर आप हार गए, या उस पैसे को सही से इस्तेमाल में ला ही नहीं पाए। ये सब चीज़ें पहले अपने अंदर ढूंढनी है। क्या आपके अंदर ये चीज़ें हैं? डिसिप्लिन क्या है, कंट्रोल्स क्या है, गोल्स प्लानिंग्स क्या है, कंसिस्टेंसी क्या है, इन चीज़ों का पावर आपको पता है? ये कितनी एक पॉजिटिविटी भरी चीज़ें हैं, क्या इनकी पूरी अहमियत आप जानते हो? ये कैसे काम करती हैं, इन सबको जानते हो? इनको करने से क्या-क्या प्रॉफिटेबल हो सकते हो, क्या-क्या लूजेबल हो सकते हो, ये चीज़ें क्या आप जानते हो?
लाइफ में चेंजेस चाहिए ना। आपका सवाल यही था कि क्या इसमें कामयाब होते हैं, क्या जुए से पैसा कमाया जा सकता है, क्या जुए से किसी की लाइफ चेंज हुई है? तो उसके लिए पहले ये बताओ कि ये जो बाकी की चीज़ें बताई हैं इन पर गौर किया है, नहीं किया ना, या किया है? तो दोनों लोगों को जवाब देता हूँ। अगर आपने इन पर गौर किया, आपको इनका पावर पता है कि डिसिप्लिन, कंट्रोल, माइंडसेट, ये सब चीज़ें क्या है, इनसे कितने बड़े बदलाव होते हैं, ये चीज़ें अगर आपको पता है तो आप ठीक हो। आपको अगर ये पता नहीं कि कंसिस्टेंसी का पावर क्या होता है, एग्जाम्पल के लिए पत्थर पे जब बूंद हजारों साल तक एक ही जगह गिरेगी ना, एक एक बूंद, तो उस पत्थर में भी छेद हो जाता है। कंसिस्टेंसी, लगातार लगातार प्रयास, ये होती है कंसिस्टेंसी। डिसिप्लिन क्या होता है? डिसिप्लिन होता है आप एक मटका लेके रखो, मटका में आप पानी भरो, ठीक है, मटका में पानी भरो और सिर पे रखो। अगर आधा मटका पानी है तो आप कितने भी संभल के निगो, यानी चलो। अगर आधा मटका पानी है और सिर पे लेके चलते हो और आप चल रहे हो आराम से, तो वो पानी छलकेगा ही छलकेगा, उससे बाहर निकल जाएगा, बाहर गिरेगा पानी। और जब उसी मटके को फुल भर देना, मतलब उसके मुंह से उसके स्तर तक पूरा का पूरा फुल कर देना, फिर आप सर पे लेके जाना, फिर उसका पानी नहीं गिरेगा, उसका पानी छलकेगा नहीं, क्योंकि उसमें मूवमेंट नहीं होंगे। डिसिप्लिन मतलब मैनेज करके चलना, कोई भी काम करते हो उसको मैनेज, प्रॉपर मैनेज करके, ये होती है कंसिस्टेंसी। डिसिप्लिन, कंट्रोल। कंट्रोल क्या है? कंट्रोल किसे कहते हैं? ज़रूरत आपको है, ज़रूरत मुझे भी है, और ज़रूरत हर दुनिया के हर उस जीव को है जो इस दुनिया में जिंदा है। किसी की कुछ ज़रूरत है, किसी की कुछ ज़रूरत है। कंट्रोल, जब खेलते हैं, जब जुआ का आप शक्ल देखते हो, जुए में घुसते हो, तब कुछ समय कंट्रोल रहता है। और कंट्रोल है क्या? क्योंकि कंट्रोल 10 से 15 मिनट के बाद आप खुद ही नहीं कर पाते हो, क्योंकि इतना विकसित आपका माइंड नहीं है अभी। कंट्रोल, कंट्रोल करना है। कंट्रोल कैसे करना है? पहले आपको ये समझना है कि कंट्रोल होगा कैसे। कंट्रोल तो करना है, पर होगा वो कैसे, कंट्रोल कैसे होगा, ये चीज़ सबसे पहले आपको देखनी है।
कंट्रोल सिर्फ तभी होता है जब हमको कंसिस्टेंसी का पावर पता चल जाए, एक धैर्य का पेशेंस लेवल हाई हो जाए। कंसिस्टेंसी पूरी तरह से आपको नॉलेजफुल होनी चाहिए कि कंसिस्टेंसी से पावर क्या है कंसिस्टेंसी का। जैसे बोलते हैं ना कि पावर ऑफ compounding, बहुत बड़ा पावर है, अजूबा है। अगर कभी जाके गूगल पे सर्च कर लो कहीं भी कि compounding का पावर क्या है। इसी तरीके से कंसिस्टेंसी, कंट्रोल्स, कंट्रोल क्या है इसको समझना है पहले। कंट्रोल्स के ऊपर कई वीडियोस देख रहा हूँ कि कंट्रोल क्या चीज़ होती है। ज़रूरत आपको थी पैसे की, मुझे थी। कई लोगों का मानना ये होता है कि मान लीजिए मेरे पास अभी ठीक ठाक लाइफ है तो मुझे ज़्यादा खेलने की क्या ज़रूरत है, मेरे पास पैसा ऑलरेडी है तो मैं तो रुक ही जाऊंगा स्टॉप लॉस पे। ऐसा नहीं है। जिस समय जब मैं उठा था, जब मैं धीरे धीरे पैसा कमा रहा था, क्या उस समय मेरे मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं थी? क्या मुझे किसी के पैसे देने नहीं थे? क्या मेरे पास किसी का लोन नहीं था? मेरे पास भी वो बराबर चीज़ें थी जो आपके पास है। मतलब कि सैड, पूरी तरीके से आपका माइंड डिप्रेस था, जैसे कि मेरा। मुझे भी लोगों के पैसे देने थे, मुझे भी लोगों का कर्जा ईएमआई चुकाने थे। आपकी तरह मैं भी लोगों लोगों के ताने सुन रहा था, लोगों की गालियां सुन रहा था, क्योंकि उनके पैसे लौटा नहीं पा रहा था। तो मैंने तो भाई पैसा उनका रिफंड किया ना, उनका पैसा देना था फिर भी कंट्रोल किया ना। क्या सोच कर पता है, ये तो मांगने वाले हैं क्योंकि मैंने पैसा लिया है। अगर मैंने किसी से पैसा लिया तो वो तो मेरे से मांगेगा ही, क्योंकि अगर आप भी किसी को पैसे दोगे और आपको ज़रूरत है तो आप मांगोगे। वो सामने वाले भी कोई भी गलत नहीं है, क्योंकि उनने पैसा दिया है, आपसे फिजूल का नहीं मांगते। किसी ने आपको बीस हज़ार रुपये दिए होंगे, आप भले ही जुए में हारे हो या कुछ भी किए हो, पर उसने तो दिए हैं ना, उसको पैसे रिफंड चाहिए, वो मांगेगा। अब आपको बुरा लगता है या आपके पास है या नहीं, वो आपका मैटर है। इन चीज़ों को देखो पहले, मेरे पास भी यही चीज़ें थी जो आपके पास हैं, पर मैं तो कंट्रोल किया। क्यों किया? ऑप्शन नहीं है ना आपके पास। ऑप्शन है ना कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ जुगाड़ करके फिर से जुए में डाल लोगे। भाड़ में गया डिसिप्लिन, भाड़ में गया कंट्रोल, और भाड़ में गया कंसिस्टेंसी, गोल्स, प्लानिंग, सब कुछ। मतलब मुझे तो सब आता है, इस तरीके का सोचते हो। जब आईडी में पैसा चला जाता है उस समय, उस समय सोचते हो कि आपके अंदर वो सब कुछ है, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। क्या compounding है, क्या कंट्रोल्स है, क्या गोल्स हैं, क्या प्लानिंग्स है, क्या कंसिस्टेंसी है, इन चीज़ों का ध्यान नहीं करना, क्योंकि आप तो ज्ञानी हो ना, आपको तो सब आता है, आपको तो सब पता है, आप सब जानते हो। और आप सब जानते भी हो तो लॉस में क्यों हो?
एंटीट्यूड, एंटीट्यूड है ना, अगर ये ही एटीट्यूड किसी अच्छी जगह पे आप दिखाओ या किसी को बताओ या उसका सही यूज़ हो तो वो आपके लिए प्रॉफिटेबल बने। पर यही आपका एटीट्यूड आपको जुए के दलदल में नीचे खींचता जाता है और आप इसमें खुशी-खुशी जाते हो। ये खुशी-खुशी ही तो जाते हो, दस हज़ार किसी से लेते हो, जो नोट बनाते हो, कंट्रोल, डिसिप्लिन, गोल्स या दुनिया भर का प्रॉपर प्लानिंग करते हो, वो का उस पेपर, उस नोट्स को जब पैसा लाते हो किसी से लेकर और डालते हो तो इस नोट्स को ना याद भी नहीं करते हो। ये कब याद करोगे? जब हर चीज़ का पावर पता होगा कि लाइफ चेंज यहाँ से होगी, ऐसे हो सकती है, इस रास्ते पे चल के हो सकती है। और आप क्या करते हो? इन सब चीज़ों को, इस प्लानिंग्स को, इस बिजनेस टाइप का जो माइंड होना चाहिए वो ना करके आप एक जुआड़ी बन जाते हो। इन सब चीज़ों का ध्यान नहीं रखोगे, वो एक जुआड़ी तो है। ये बात मैं मानता हूँ, आप भी मानते हो कि नब्बे पंचानवे परसेंट लोग हमेशा जुए में हारेंगे। जानते हैं, सब लोग जानते हैं, हारने वाले जानते हैं, कमाने वाले जानते हैं, सब जानते हैं, फिर भी लोग जुआ खेलते रहते हैं। क्योंकि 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 उसका रीजन साफ साफ है। दोष लोग जुआ को लगा देते हैं। देखो, जुए की कंपनी आज से नहीं आई, वो अनंत काल से जुआ, महाभारत के टाइम से खेल रहा है जुआ। अगर चौसा खेला गया था महाभारत में पांच पांडव और कौरवों के बीच, तो वो क्या था? वो जुआ ही तो था। कब से चला आ रहा है। अब कुछ लोग हैं जो खेलते नहीं हैं, अपनी लाइफ व्यतीत करते हैं अच्छे तरीके से। कुछ लोग हैं जिन्हें शॉर्टकट चाहिए जुए के माध्यम से, क्योंकि उसको एक बिजनेस माइंड से नहीं किया। एक बात बताओ, इतनी जुए की कंपनीज या कुछ भी हो हैं, जो भी हैं, वो क्या करती हैं? क्या वो आपकी तरह जुआ खेल रही हैं? नहीं ना, वो बिजनेस कर रही हैं, ये आपको पता है। जुए की कंपनीज जो भी सिस्टम है वो आपको क्यों खिलवा रही हैं बताओ? वो बिजनेस कर रही हैं, आप क्या कर रहे हो? आप उनके कस्टमर हो। कस्टमर तो दुकान को कस्टमर से ही प्रॉफिट होता है, होटल को अपने कस्टमर गेस्ट से ही प्रॉफिट होता है, क्योंकि वो आते हैं, किराया देना पड़ता है, खाना पीना खाते हैं, रूम में रुकते हैं, एक दो दिन बाद चले जाते हैं। किसको होता है प्रॉफिट? बिजनेस करने वाले को, क्योंकि होटल्स एक बिजनेस है। आप कोई भी काम करते हो वो बिजनेस है। कंपनीज जो जुआ चला रही है, जुआ चल रहा है, वो एक बिजनेस है। आप क्या हो? आप उस बिजनेस के कस्टमर हो। प्रॉफिट बिजनेस करने वाले को मिलता है या कस्टमर को?
तो आप ये समझो पहले कि जुआ खेलते हो, शॉर्टकट समझते हो इसको, इसको कोई हलवा समझते हो और अच्छा माइंडसेट नहीं है, तो वो तो वही बात है कि सुबह की खिचड़ी बची है, खिचड़ी बनी थी सुबह, शाम को खा लेंगे, अभी ख़राब नहीं हुई है, फ्रिज में रख दो। आप कस्टमर हो, अगर बिजनेस माइंड नहीं लगाया तो जो बचा है वो भी जाना है, सुबह नहीं तो शाम के चला जाना है, क्योंकि दिन में फ्रिज में रखे रहो, मतलब दिन भर रखे रहो कि मेरा ये इतना पैसा मैंने कमा लिया, ये रखा, शाम को फिर डालोगे, फिर खेलोगे, चला जाएगा। सुबह की खिचड़ी कैसा हाल है। बिजनेस माइंड होना चाहिए, हर पावर्स का पता होना चाहिए, हर स्ट्रेटेजी को आप जानते होना चाहिए, सही क्या है गलत क्या है इस चीज़ को जानते होना चाहिए, किस चीज़ का पावर कितना है वो जानना चाहिए, टेक्निकल इश्यूज चलते हैं उनको समझना चाहिए, खेलते समय क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना इनको समझना चाहिए, माइंड हमारा कैसे काम कर रहा है, हम कब गलती कर देते हैं, क्या हमारी मिस्टेकें हैं जो हर बार करते हैं, उन पर ध्यान देना चाहिए, ये करना चाहिए। हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है ये भी करना चाहिए। ये सब चीज़ें सोचना चाहिए कि क्या मेरे लिए जुआ है अन्यथा नहीं, क्या मैं इसमें कमा पाता हूँ या नहीं, क्या मैं इसको एक दो साल से जब से भी इसमें हूँ इस लाइन में, तो क्या मैं कुछ सीखा हूँ? नहीं। एटीट्यूड हाई लेवल कर लिया है। जो आप जानते हो कि मैं ये चीज़ें सीख गया हूँ, आप जो जानते हो कि ये चीज़ें मैं समझ गया हूँ, वो आप समझे नहीं हो, वो आप अभी सीखे नहीं हो, आप सिर्फ उसमें अपने एटीट्यूड को घोंस दिए हो, उसमें डाल दिए हो कि मुझे सब पता है। इसीलिए आप जाते हो उछलते हुए, जैसे बारात में बारात बारात के जो लोग होते हैं, बारात जाती है, स्प्रे स्प्रे डालकर, इत्र लगाकर, tie suit belt pant jeans shoes, एक नंबर का ब्रांडेड इंसान बनता है कोई भी बारात जाने के लिए, या बहुत से लोग वहाँ पे सब लोग अपनी अपनी कैपेसिटी के अनुसार ब्रांडेड बन के जाते हैं, मस्त बन के जाते हैं। बारात में जाना है भाई, बारात में शादी हो रही है, बारात में जाना है, दोस्त की है, गर्ल किसी की भी शादी है, बेस्ट तरीके से जाते हैं। बड़ा ही रॉयलिस्ट होता है, ड्रिंक प्रिंक होता है, स्मोकिंग करते हैं, दुनिया भर का लोग करते हैं, यानी इंजॉयमेंट करते हैं, बेस्ट तरीके से इंजॉयमेंट करते हैं। इंजॉयमेंट करने के बाद आता है टाइम रिश्तेदारों का खाना पीना खिलाना, उनका स्वागत सत्कार करना बेस्ट होता है। अरे देखो भाई स्टाइल से लोग रहते हैं, अरे वाह बारात में है, ये है वो है। फिर आता है समय तिलक का, दूल्हे का तिलक होता है।
घोड़ा, घोड़ी या हॉर्स या हॉर्स फीमेल, इन पे बैठकर दूल्हे का तिलक किया जाता है। फिर दूल्हे को एंट्री मिलती है अंदर, गार्डन हो या मैरिज हॉल हो या कुछ भी हो या सिंपल शादी हो, फिर एंट्री मिलती है दूल्हे को परिवार में आने की और आगे की रस्में निभाने के लिए, पूरी करने के लिए नेंग नेंग होते हैं जो। जैसे ही तिलक होता है दूल्हे का, पूरी बारात कचड़ा। कौन लाता है आपको पानी पीने के लिए तिलक के बाद? कौन पूछता है कि खाना खाओगे फिर से दोबारा भूख तो नहीं लग गई, दोबारा पेट खाली तो नहीं हो गया दोबारा? कोई बोलता है कि आओ बैठ लो? बोलता है? कोई बोलता है कि पानी पियोगे, चाय पियोगे? कोई बोलता है क्या आपको नींद आ रही है, आपको सोना है क्या, आपको क्या नींद आ रही है, चलो मैं रूम में लेके चलता हूँ। कोई बोलता है? कचड़ा वैल्यू हो जाती है वहां, कचड़ा। और यहां से गए क्या थे, इत्र लगाया, सूट बेल्ट टाइप, बिल्कुल जेंटलमैन हूं मैं, बालक देसी, ठीक है ना। ये रूल यही रहता है ना रूल्स, इसी सॉन्ग के जैसा। इतने किटकाट में जाओगे सब कुछ होगा, पर लास्ट में क्या होगा आपका? कोई भी वैल्यूज नहीं बचेगी। आप झक मरा के, ये एक शब्द होता है, इसको गलत बिहेवियर में मत लेना, मतलब कि ऐसी तैसी कराकर आ जाते हो, फिर इसका मतलब ये होता है। तो इसीलिए झक मरा कर वापसी आते हो, घर आते हो, सो जाते हो। एक दो दिन तक मूड अच्छा होता है, सोते हो, फिर जब नींद पूरी होती है फिर सोचते हो अरे मैं बारात में अब नहीं जाऊंगा, अब नहीं जाऊंगा, ऐसे सब बेकार होता है। जाते हैं किटकाट में, बाद में सब कुछ बेकार हो जाता है और घर आ जाते हैं, फिर बुरा हाल हो जाता है बारात में। अब तो जाऊंगा, निमंत्रण करूंगा और आ जाऊंगा घर। इस तरीके का ज्ञान पेलने लगते हो अपने आप को, ये करते हो, इसी सब चीज़ों को करते हो। लास्ट में जब दोबारा, अरे मेरा भाई है, मेरी जान है वो, अरे मेरे रिश्तेदार है, मेरे फूफा का लड़का है, मेरा ये है, मेरा वो है, मैं बारात में जाऊंगा, बहुत पैसे उड़ाऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, फिर उसी नौटंकी पे दोबारा आ जाते हो। और फिर वही होता है कि तिलक हुआ, दूल्हे का तिलक हुआ, बारात की वैल्यू खत्म, बारात गायब, फिर यही ज्ञान पेलने लगते हो। ये क्या है? आप उल्टी डायरेक्शन की कंसिस्टेंसी बना के रखे हो। जिस चीज का आपको पता है कि मेरे इस चीज की वजह से, इस प्रॉब्लम्स की वजह से मेरा आईडी जीरो होता है, मैं पैसा हारता हूं, हर बार मेरी ये गलती होती है, फिर उस गलती को दोबारा रिपीट क्यों करते रहते हो?
क्यों करते रहते हो उस गलती को दोबारा रिपीट? जब हर चीज़ का मालूम आपको पता है कि कौन सी चीज़ क्या है, किस चीज़ की बात कितनी वैल्यू है, किस किस स्ट्रेटेजी में क्या है, जुआ एक क्या है, जुए से कमाए पैसे का क्या होता है, जुए से लॉस हो ये पैसे का क्या होता है, इंसान का क्या होता है जुए में, इन सब चीज़ों का बोध होना चाहिए आपको, इन सब चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए आपके अंदर। और ऐसी चीज़ें डेवलप नहीं होती, ये हमें प्रयास करना पड़ता है, हमें इनके लिए प्रयत्न करना पड़ता है कि हम इन चीज़ों को कैसे समझें। समझोगे कब? जब एटीट्यूड लेवल को हाई करोगे तो नॉलेज नॉलेजफुल एटीट्यूड ऊपर जाएगा। अभी आपके पास गलत डायरेक्शन का एटीट्यूड भरा पड़ा रहता है, क्योंकि किसी ने कुछ बताया, मोटिवेट हुए, अरे मैं भी करूंगा, वो करता है तो वो कामयाब है, मैं भी बन जाऊंगा, इस चक्कर में लगवा लेते हो अपने एल। समझने वाले हर चीज को समझ जाते हैं, इसीलिए मैं बोलता हूं कि जुआ मत खेलो, जुआ मत खेलो। इसमें लोग 90-95% बर्बाद होते हैं। एक discipline, controls, power consistency, goals plannings and other चीज़ें भी हैं जो कि इतने सारे यूट्यूब पर वीडियोस पड़े हैं, मैंने समझा रखा है। इन सब चीज़ों का बोध हो जाता है इंसान को, तब जाके उसकी वैल्यूज क्रिएट होती है, बनती है। ऐसे नहीं बनती कि आप पैसे के पीछे ही भागते रहो। पैसे के पीछे से भागने से कभी पैसा आ ही नहीं सकता भाई। पहले हमें उसके काबिल बनना पड़ता है कि पैसे को हम संभाल पाते हैं कि नहीं। आप कई बार पैसे कमाते हो, आप लोगों में से कई लोगों ने कई बार ढेर सारा पैसा कमाया, आज आप सिर्फ लॉस में ही डूबे हो। क्यों डूबे हो, इस चीज का रीजन पूछ लो अपने आप से, क्योंकि अभी आप उस पैसे को संभालने के लायक नहीं हो। आपके पास वो नॉलेज अभी है ही नहीं कि उस पैसे को मैनेज कैसे करना है, उस पैसे को कैसे बचाना है, माइंडसेट क्या होना चाहिए। 5 दिन में आपका माइंडसेट अलग हो जाता है, 10 दिन में फिर और अलग हो जाता है, 15 दिन में आपका माइंडसेट अलग हो जाता है। ये सब डायरेक्शन आप मत लीजिए, इससे बेटर है कि जुआ मत खेलिए। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझने को मिला होगा। तो दोस्तों का सबसे पहले तो धन्यवाद जो लोग अभी इतने टाइम तक वीडियो को देख रहे हैं। इस चीज़ से शुद्ध साफ जाहिर होता है कि आप अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ करने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में नीचे फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो आप ज्वाइन हो सकते हो लाइव प्रूफ के साथ। वहाँ पर मेरी ऑल लाइफ्स या ऑल डिटेल्स चेक कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी दोस्तों का धन्यवाद।